एई वीडियो रे आमें आयनिक और इलेक्ट्रोवालेंट बॉंड भी सरे डिसकस करिवा तो आयनिक बॉंड केमती फॉर्म हुए तावी सरे आमें ब्रीफली आगरो कथा है चे जमती फर एक्जाम्पल सोडियम क्लोराइड इस आ आयनिक कमपाउंड तो आको आमें आयनिक कमपाउंड कहीं की कहुचे बिकास इत कॉंसिस्ट अफ न प्लॉस आयन और C-L माइन अव ए दीटा आयन भीतरे इलेक्ट्रोस्ताटिक फोर्स अट्राक्शन थाये विच होल्स तेम तुगधर अन इलेक्ट्रोस्ताटिक फोर्स रा रिजन कॉन दो अपोजिट चार्ज अन थीज आयन्स तांको लागी समयने परस्पर को अट्राक्शन करां थी तो दिस इस बेसिक आईडिया ना इफ यू लुक अट इस होल थिंग इन स्लाइटली मोर दिटेल तम जदि सोडियम को देखिवा सोडियम रा इलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन हो ची 1s2, 2s2, 2p6 तापर रहाँ ची 3s1 तो सोडियम रो जदियामे s1 रा जो गट्टे इलेक्ट्रोन ची जदि से इलेक्ट्रोन टागवा में रिमूफ कर दबा तो सोडियम रोड बेफिती बिटा 2s2, 2p6 आओतर्मूस रोट्रोन बिकीरेशन फिरेक्ष्क पर डिमूफ सिमाल टागवा Chevamena Plus बिकवेशन आप्लस रएलेक्रोनिक Конफिगरेशन एक्ट्रिमूस जद चालिक रिमूबल तो सोडिंधिती और आओतर्मूस शेल रा कन्फिगरेशन कु देखीबो, क्लोरीन रा आउटर्मोस शेल रा कन्फिगरेशन होची 3S2, 3P5. नाव तो बिकम लाइक नोबल ग्यास, एठी जोदिया में 3P6 कर देई पारिबा, तालेटा नोबल ग्यास कन्फिगरेशन होची जीबो, तो 3P6 केम्ति करिबो, सेथर गोटे इलेक्रोन आमें बाहरू आड करिबो अको पोडिबो, तो सेथिबाएं क्लोरीन एक्जिबेट सा tendency to gain an electron and become Cl-ion, तो once they acquire these charges by losing and gaining electron, they have become stable due to a octet noble gas-like configuration, तो ता परे तांकर चार्ज लागी, तांकर भीतर इभड़े अगोटे force of attraction build-up, which is the reason for formation of ionic compounds such as NaCl, तो जेकोन से ionic compounder formation process को आमें एभड़िया बुझे ही परिवा, तो normally कोण हबो, जोटा metal थिभो, जम्ति sodium एठी होची, गोटे metal, तो if you have a metallic element, it will have a tendency to lose electron and become a positive ion, तो जम्ति जदी non-metal अची, जम्ति chlorine एठी हला हमरो non-metal, तो non-metallic element has a tendency to gain electron and become a negative ion, तापरे से दीटा ion भितरे mutual attraction, electrostatic attraction है की, there is a ionic compound created, बट एठी गोटे तिंसत में जानि बादर कर, जे na plus of cl minus भितरे, जदियो आमें कहुचे, mt कोटे force of attraction exist करूची, the structure of na cl is not like this, एते simple नुह, तो na cl अ structure टा केम थी, ताको बुझी भापाई, you have to look at this figure, तो एजो figure देखुचा, एजो छुट्टो sphere गोड़ा अची, these are na plus ions, अव जो बड़ा sphere गोड़ा अची, those are cl minus ions, तो एजो मार कर, there is a arrangement of all these ions, in a three dimensional form, अव यह arrangement रोटे जन सो नोटिस कर, सपोज, तेक this sodium for example, तो एजो sodium टा रहिची, ताको surround करिकी, you have cl minus ions, तो certain number of cl minus ions, have surrounded sodium plus, na plus ion, तो एजो एजो अचुली कौन होची, तामा जदी एई sodium उपरे कौन-कौन force of attraction रहिला ताको देख्किब, then it is getting attracted from all sides, एपोट गोटे force पोड़ुची, तारा opposite direction ने भी गोटे force पोड़ुची, तो एठी मार कर, एई ख्लोराहिटर जो force of attraction अची, ताको एई ख्लोराहिटर force of attraction cancel कर दवो, if there is equal and opposite force applied on the same object, then net force on the object becomes 0, तो तो थे तो forces will cancel each other, से भढ़िया एपोट कौ जो attraction होची, that gets cancelled by this attraction, तोलुको जो attraction टा होची, that gets cancelled by this attraction, तो टेखनिकली speaking, एनने प्लस उपरे net force of attraction एठी कीची नहीं, जदियो सेट अगो, क्लोरीन और C-L- ions surround करीकी रखी चंदी, now the same thing is true for each C-L- also, each C-L- is also surrounded by sodium ions, तो गोटे C-L- उपरे सब्बु direction नो जो जो force of attraction पड़ुची, due to neighboring N-A plus ions, से सब्बु तको force भी cancel ही जाओ चंदी, so the ions are arranged in such a way, that the net force of attraction on any ion is always 0, हेले कोण हब, प्रति आयन ता निज़ जागरे still रही बस, थी रही की रही बस, तो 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 एजो stationary arrangement आ देखो च, every N-A plus and C-L- in this diagram, is stationary in its position, तो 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 आर्थ, they will all remain in a definite arrangement like this, तो एजो definite arrangement of ions तो मिदेखो च, this is actually found in solid state, अव यह जो आरेंजमेंट टाकू गोटे आयनिक लाटीस बोली ना दिया आईजी तो दिस इस कालड आयनिक लाटीस लाटीस रा टेकनिकल अर्था हो जी इस दा एक्जाट आरेंजमेंट अफ कैटायन्स अननायन्स इना सॉलिड फर्म तो जेकोन से आयनिक कमपाउंट में नब तारा स्ट्रक्चर भीतरे एम ती आयन गुड़ा का कोटे डेफिनाइट वे रे आरेंज हेंगी थिवा और दाट आरेंजमेंट इस अल्वेस रेफर्ट तो आजा आयनिक लाटीस ताले एठी कोटे जिन सा नोट करा जे एई जू लाटीस रे तमेंगोटे मॉलिक्यूल को डिफाइन कर परी वनी वट आयनिक तो से तमें धरा कईबा नसल होची सोडियम क्लोराइड रोगोटे मॉलिक्यूल बट जदी आमें एई लाटीस डियाग्राम रे देखिवा सपोज तेक फॉर एग्जामबल दिस सोडियम तो एई सोडियम रो नेबरिंग क्लोराइड बहुत गुड़ होची तो वी केनाट पिन पोइंट के एई सोडियम सोईतो कोई क्लोरीन टाम इसी की गोटे मॉलिक्यूल तेयरी कला तो एम ती गोटे यूनीक पैर को तमये डिफाइन करी पयर बनी जो धीटा को तमये गोटे आगाटा मॉलिक्यूल बली कही बो तो गोटे आईनिक कंपाउञ रे देर इस नो अमॉलिक्यूल तेकनिकली ताले आमें इस जू ने छील फर्मूला लेखु छे तो this is not the molecular formula, remember this, जेकोन से आयनिक compound रो जो formula लेखु जो, that is not a molecular formula, then what is it, now this particular formula is simply an empirical formula, तो empirical formula बिशार आमें आगरू सिखीचे, empirical formula represents the atoms present within the molecule, और atoms present within the compound, in their simplest possible ratio, तो आमरो sodium chloride रे, Na आउ Cl रेशियो थाए 1 is to 1, तो आमें formula को लेखी जेले NaCl, तो this only shows, के इस total arrangement भितरे, number of Na plus, आउ number of Cl minus, equal रोची, Na plus and Cl minus, they are in 1 is to 1 ratio, तो we always represent any आउनिक compound by its empirical formula, तो remember this is not the molecular formula, but empirical formula, तो this is the basic idea, about how ionic compounds are created, जेते बढ़े ionic compound रो formation रो प्रोसेश टाको में देखीबा, से थरे गोटे छोटिया analysis करा हुए, which is called Born-Habber cycle, ये Born-Habber cycle भी सारे, तो में thermodynamics chapter रे, आहरी detail ले सिखीबा, but let us briefly see, what this Born-Habber cycle is all about, तो again, let us take the same example of sodium chloride, तो sodium chloride तो को थरू form हुची? तो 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 में जेते नाचुरल फर्म रे देखीबा, sodium तो नाचुरली रूम कंडिशन रे तमो को मिली भा, as Na solid, अव क्लोरीन तो अमो को मिले, in the form of Cl2 gas, this is how these elements are found in nature, ये ये दीटा जिन सो मिसी की, you will have to form NaCl, तो तो में चाहले equation तो बालांस करी भापाए, ये थी गोटे half coefficient पकेई पारो, तो Na solid plus half Cl2 gas gives NaCl, and this NaCl that we are getting, is an ionic solid, तो तो ये लड़ में आदे लोगे, तो जो तो दो लोगे, लोगे स्टोक्चुर रोगे, तो नो जो तो चुचुर दो थी, तो ये लोगे स्टोक्चुर भीतर the formation of NaCl, यही जो formation दो प्रोसेस हुआ, मैं पाट पाट करी की ब्रेक करी पारिवा, तो what kind of parts can we take, जमति धरह जो Na solid अची, it has to become Na plus, in order to become part of NaCl, Na needs to become Na plus, remember this, ताले Na solid रू, Na plus परजनता में केमति जिवा, तो तको तुमें एगें पाट पाट रे ब्रेक करी पारो, Na solid first can be converted to Na gas, जिन Na gas रू, कोटे electron loss करी की, you can get Na plus, and since this Na plus is not bonded to anything, यह टा भी कोटे gaseous form रही मिलीबो, ताले बहे दखा, जोदी sodium solid तको आमें gas कले, यह भड़िया change को कहनती sublimation, तो एई प्रोसेसरे जहाँ heat की, जहाँ energy utilize हब, ताको आमें इमति लेखिवा, delta H sublimation, तो sub stands for sublimation, तो सेटी कीछे energy absorb हेला, ताहाँ पर जेतुड़े Na gas रू, तमें गोटे electron remove करीकी, Na plus पाउच, एई प्रोसेसरे भी energy gain हुए, and the amount of energy that is gained when one electron is removed out of a neutral gaseous atom, that is called ionization energy, एई energy रडेफिनेशन आमें आगरू periodic properties पडलावलेको देखिचे, so since एटी Na टा gaseous state रे अची, Na is present as a gaseous atom, सेथुरू जदी electron remove कला, to create a positive ion, ताहले एई प्रोसेसरे जहाँ भी energy utilize हब, that is called IE, energy, और ionization energy, तो सही भड़िया, जब तुमें half Cl2 nature, सही थुरू तमको Cl minus ion आणिवाको पड़िवो, you have to get this Cl minus ion, because Cl minus is required to form NaCl, ताहले एई प्रोसेस को भी आमें पाट-पाट करी की break करी पड़िवया, तो half Cl2 first can be converted to Cl gas, then Cl gas रे आमें गुट्टे electron add करी की, we can get Cl minus gas, because right now the Cl minus is not bonded to anything, तो किछी बांड जदी नत्थिवा, कोटे जिन्सा gaseous stator रहिवा, ताहले एबे दखा, जटे बले half Cl2 को तमें Cl कर चा, एठी अक्चुली काण हो ची, Cl2 रे there is a bond between two chlorine atoms, एई बांड को break कर देले, आमें chlorine atom को free कर दो चे, तो bond breaking रे जो energy utilized हुए, that is known as bond energy or bond enthalpy, तो let us write it as B, B stands for bond energy, now यह जो bond energy नेचा, बाइचा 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 पर मोल नेचा हुए, तो एठी में केते मोल Cl2 नेचा, half mole, तो we have to multiply a half here, तो half into bond energy of Cl-Cl bond is utilized in breaking these bonds and creating Cl gas, ता परे chlorine gas which is a neutral gaseous atom, सैथर तमें गोटे electron आड कोलारू, Cl- पाइला, ना वेन वेन आड वान electron to a neutral gaseous atom, to create a negative ion, एई प्रोसेसरे energy loss हुए, तो जो energy टा लास हुए, that is called electron gain enthalpy, तो ता को में मत लेक्तुले delta H EG electron gain enthalpy, तो electron gain enthalpy loss हुए, तो एला परे, you will get Cl- gas, then final step परे, एठी जो Na plus gas हाईला, आव जो Cl- gas हाईला, जो Cl- gas हाईला, जो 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 other, Na plus gas, will combine with Cl- gas to become NaCl solid, तो जो ema process रे NaCl solid हाईला, तो एई ब जो सरी bela, Na plus or Cl minus initially, अलगा जो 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 जोन जो जो जो, free जो, they were not bonded to anything, तो जो जो स्याती परेंन स्यासिटा करें में जो हाईला, जो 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 सरी देक्ए, जो अचर Imayakि问题, there you will get NaCl solid ताले एई प्रोसेसरे तमा जानी पर थुब आमारा आयोनिक बोंड जो अच्छी Na plus of Cl minus भी तरे तो जो आयोनिक बोंड आर फॉर्म्ड तो एठ्थी जम्थी बोंड ब्रेक करिवा बढ़े तमाको एनर्जी दबागो पॉर्ला दा सिस्टम अब्जोर्ब्स एनर्जी तो ब्रेक दिस बोंड सम्थी एठी ओल्टा हुची एठी बोंड फॉर्म हला Na plus of Cl minus भी तरे आमें आयोनिक बोंड फॉर्म करिकी NaCl solid आण ले तो एई प्रोसेसरे जहतु बोंड फॉर्म हुची ये ठीकी ची एनर्जी लॉस हब हो तो whatever energy is lost that is called lattice energy तो ताको LE बोली लेखिवा तो एई जू overall process माने जेते बढ़े आमें Na solid कु आवं half Cl to gas कु convert कोरचे इन्टू NaCl solid एई प्रोसेसरे अमती बहुत गुडे सब पार्ट सब रहुची आवं इज पार्ट रे किछी energy gain की loss होची तो टेक्निकली जेते बढ़े calculation सब करा हुए जोटी जोटी एनर्जी gain हुए सेगुडाको positive निया जाए आवं जोटी जोटी एनर्जी loss हुए सेगुडाको negative निया हुए तो से लोजिक रे जेते बढ़े solid रुग्यास कला delta is sublimation एटा gain होब तो positive n ग्यास रे तम्हें energy देले मने n ग्यास जोटी energy gain कला ताहाले सित्रू electron remove है कि n प्लस 5 हो तो since it is gained एटा भी positive सेम दे एटी bond break करीवा पाई आमको energy दबागो पड़ीव तो CL2 gains energy and breaks the bond तो जेते बढ़े गेन होचे एटा भी positive किन्तु electron gain बढ़े एठी energy loss हुए तो एटा negative सेम ती last part रे last step रे Na plus gas आव CL minus gas भी तरे ionic bond form हला तो एठी कीची energy loss हला तो this lattice energy is also negative तो एभे एई सब उए energy को हमें relate करी की lattice energy रो गटे calculation भी चाहिले करी परीवा तो that calculation is referred to as a Born-Habber cycle तो से calculation टा केमती करा हुए जस्ट खाली demonstrate कर दाऊची एई calculation गुड़ा को तो में एई चाप्टर रे बेशी दरकार हबनी जेते बढ़े थर्मोडानेमिक सामे करीवा we will do these calculations in detail तो calculation टा केमती हुए देखा एई जो प्रोसेस रो हमें start करी थिले I said this is called formation of NaCl तो एठी overall प्रोसेस रे किछी energy change है थिभो मने you know that any chemical reaction it can be endothermic और exothermic तो से इस अबरे एई reaction टा भी कण गोटे है थिभो तो एई reaction रे जहाँ heat gain की loss हो ची let us say it is delta H तो एई जो पार्ट मने एई जो प्रोसेस रामे कले ताको आमें पार्ट पार्ट करीकी ब्रेक करचे ताले टी कौन हब तमे जदी एई individual पार्ट सरा सब्बूत का energy को मिसे दब that will be equal to delta H which means we can establish a relation like this that delta H is equal to delta H sublimation of sodium plus ionization energy of sodium plus half of bond energy of CLCL minus electron gain enthalpy of chlorine minus lattice energy तो जदी आमको एथी सबुजा का जिनसा जणा आची except lattice energy ताले एथुरा में lattice energy रा calculation करी पारिवा तो usually the purpose of Born-Habber cycle is to calculate this lattice energy and this is how it is done but do not worry about the calculations right now एक calculation को अज आई said आमे थर्मोडाइनेमिक्स चाप्टर रे बहुत डेटेल ले करी बाया झाले करी आप आप दो चापाइने अज़ इना में आपाइने और रेका भुता उड़ाईने